कैसे है दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी YouTube channel doctor Chandresh wave. तो मैं जो है technical analysis और Elliott wave neo wave theory का मैंने जो है काफ़ी अध्ययन और अभ्यास किया हुआ है और उसी चीज़ को मैं जो है हर वीक लेकर आता हूँ आपके लिए। चार्ट के ऊपर मैं आता हूँ nifty के बारे में, बैंक nifty के बारे में और स्टॉक स्पेसिफिक कमोडिटी के बारे में। ये सारे चार्ट के ऊपर जो है 40, 35, 40 चार्ट का विश्लेषण जो है मैं आपके सामने रखता हूँ और मुझे जो लगता है वो मैं बात आपसे बताता हूँ आपको। और जो Elliott wave neo wave theory बताती है उस हिसाब से मैं जो है पूरा का पूरा एक्सप्लेनेशन आपके सामने मैं रखता हूँ दोस्तों हमारी इस वीकली सीरीज के वीडियो में। तो दोस्तों हम जो है सबसे पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा हमारी इस वीडियो को आगे चालू करने से पहले कि आप जो है हमारी वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब बटन जो है उसको प्रेस कर दीजिए और बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आप लोगों को जो है फ्रीक्वेंटली नई नई अपडेट हमारी यूट्यूब चैनल के ऊपर जो है मिलती रहे दोस्तों। तो ज़्यादा वक्त ना लेते हुए मैं जो है सीधा nifty के चार्ट के ऊपर जाना चाहूँगा। ठीक है, यहाँ पर मैंने डेली टाइम फ्रेम में nifty का चार्ट जो है ओपन करके रखा हुआ है दोस्तों। और जैसा कि आप लोगों ने मेरे पुराने वीडियो देखे होंगे तो आपको पता होगा कि मार्केट अभी यहाँ पर क्यों है, कैसे है। ठीक है, पूरा का पूरा बैक कास्टिंग मैंने आपको बताया था और फॉरकास्टिंग भी जो है मैंने आपको बताया था। और 15 दिनों पहले मैंने जो है एक लाइन ड्रॉ कर दी थी चार्ट के ऊपर कि मार्केट में भी पॉसिबल है कि 18,100 से लेकर 18,150 के आसपास कहीं ना कहीं आएगा और वहाँ आने के बाद जो है एक छोटा सा करेक्शन नीचे की साइड यहाँ से मार्केट जो है दिखाएगा दोस्तों। तो ये हो गया अपना पिछला जो अब तक का बात हो रखा है उसके बारे में बातचीत। बट आगे वीडियो में बढ़ने से पहले मैं आपको एक क्वेश्चंस पूछना चाहूँगा दोस्तों, आप जो है उस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा सही सही से, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा, आने वाले वीडियो में हम जो है उस क्वेश्चन को मैं आपको बताऊंगा कि मैं क्या एक्चुअली कहना चाह रहा था कि अगर ट्रेडिंग में हम सब कुछ सीख तो लेते हैं दोस्तों, काफ़ी सारे लोग जो है सब कुछ सीखते हैं, technical analysis सीखते हैं, सब सारा नॉलेज जो है गेन करने के बावजूद भी वो लोग जो है प्रॉफिट नहीं कमा पाते हैं। तो ऐसा होने का रीज़न क्या है दोस्तों? ठीक है, मुझे तो पता है, मैंने उस चीज़ को फील किया है, मैंने ग्राउंड पे भी उस चीज़ को महसूस किया है और I hope आप भी नहीं कर पा रहे हैं मेरे बोलने के बावजूद। तो क्या प्रॉब्लम हो रहा है उसमें मैं आप जो है आपको मैं डिटेल में बताऊंगा, ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में जब भी मैं आऊँगा तब। बट अभी के लिए मेरा क्वेश्चन है आपके कि क्या ऐसी चीज़ है, सब कुछ सीखने के बाद, सब कुछ पता होने के बाद, हमको किसी ने बता दिया, मैंने आपको लेवल दे दिया कि यहाँ तक जाएगा, ये होगा, फिर भी अगर आप प्रॉफिट नहीं कमा पा रहे तो क्या चीज़ है, ठीक है, कौन सी चीज़ हो सकती है जो आपको प्रॉफिट कमाने में अड़चन पैदा कर रही है, ठीक है। मुझे तो पता है, मैं आपको बताऊंगा आने वाले वीडियो में नेक्स्ट। तो ज़्यादा वक्त ना लेते हुए nifty के ऊपर हम आ जाते हैं दोस्तों। ये जो येलो लाइन है हमने 15 दिनों पहले डाल दी थी, हमको पता था कि मार्केट वहाँ आने वाला है। और उसके साथ ही साथ में ये 0 to B trend line भी हमने डाली थी और बोला था इसको जो है मार्केट ब्रेक करेगा, क्योंकि ये सी वेव जो बनी थी यहाँ पर, यहाँ से ये वाली, इसमें जो वक्त लगा था, ठीक है, 32 दिनों का, उससे कम वक्त में ये सारा खेल होना था और मार्केट ने जो है उससे कम वक्त में एग्जैक्टली कहीं ना कहीं यहाँ से जो है ये काम उसने भी कर भी दिया। तो उसने जो है मैं अगर बताऊँ तो 13-14 दिनों में वो लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला और उस लाइन को रीटेस्ट भी कर दिया दोस्तों, ताकि हम लोगों को श्योरिटी आए, विश्वास आए कि ये जो चीज़ है वाकई में ऊपर जा रही है, ठीक है, ये कोई ब्लफ नहीं है। तो यहाँ पर वही मैं आपको बताना चाह रहा था कि ये जो है ऊपर निकला है, ठीक है। डेली टाइम फ्रेम में तो कुछ दिक्कत नहीं है। ये 1 नंबर का वेव है डेवलप हो चुका है, 2 नंबर का वेव डेवलप हो चुका है, ठीक है। 3 नंबर का वेव जो है अभी इन प्रोग्रेस है। तो अगर मैं बताऊं कि ये 1 नंबर का वेव हो गया, ये 2 नंबर हो गया और 3 नंबर वेव यहाँ पर प्रोग्रेस में है, ठीक है। और 3 नंबर वेव हम जानते हैं कि ज़िंदगी हो या चार्ट हो या मार्केट हो, कुछ भी हो, ऐसे जो है लीनियर वे में ऊपर नहीं जाता है, ऐसा नीचे आकर फिर ऊपर जाता है, ठीक है। तो वो अभी जो है कहीं ना कहीं वो वाला वक्त है कि एक छोटा सा डीप यहाँ पर जो 18,150 के आसपास के जोन में जाने के बाद ऐसा आ सकता है नीचे, और उसके बाद में नीचे आने के बाद वापस जो है ऊपर की चाल वो कंटिन्यू करेगा nifty. तो फिर मार्केट जो है दोस्तों ओवरऑल मैं बताऊँ बाय ऑन डीप का ही है अभी भी, और एक डीप जो है आपको खरीदने के लिए मिलने वाला है आने वाले वीक में, ठीक है। तो एग्जैक्टली 1 our time frame में चले जाते हैं ज़्यादा अच्छे से इस चीज़ को समझने के लिए। तो यहाँ पर AI based अपना सिस्टम है वो क्लियरली दिखा रहा है कि फिफ्थ वेव जो है उसका डेवलप हो रहा है, और फिफ्थ वेव उसका जो है यहाँ तक उसका मैंने लेवल भी आपको दिया था यहाँ तक, तो वो कैसे दिया था, तो यहाँ मैंने फोर्थ वेव का एक्सटेंशन निकाला था, I think यही वाला होगा, ठीक है। तो उसके हिसाब से मैंने आपको जो है ये एक लेवल दिया था कि मार्केट जो है यहाँ तक जो है जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो है 800 16,800 से ये सारी चीज़ काउंट हो रही है, ठीक है। तो ये जो है अपना AI based system है वो 16,800 से फर्स्ट 0 पॉइंट गिन रहा है, और हमारा जो कैलकुलेशन था वो यहाँ से था दोस्तों, हमारा कैलकुलेशन था यहाँ से था, तो हमने इसको 1 नंबर बोला, ये 2 नंबर, ये 3 नंबर डेवलप हो रहा है, जैसा कि अपना डेली टाइम फ्रेम में भी है। और अभी जो फोर्थ डेवलप करने के लिए वो नीचे आएगा जो 17,000 800 से लेकर 17,800, 900 से लेकर 800 के बीच में कहीं ना कहीं जो है वो आएगा आने वाले वीक में। तो मोटा मोटी मैं ओवरऑल बात करूं, 15 मिनट टाइम फ्रेम में जाऊंगा तो हमको आइडिया लगेगा कि मंगलवार को क्या होने वाला है, ठीक है। सोमवार को तो हॉलीडे है, तो जो फिफ्थ वेव एक्सटेंशन है यहाँ पर हमें दिख रही है, ठीक है। ये जो देखिए यहाँ पर 1 नंबर का वेव देखिए, उसके बाद 2 नंबर देखिए और 5 नंबर वेव देखिए, सॉरी 3 नंबर और 5 नंबर। तो 1, 3 और 5 दोनों में जो है 5 नंबर की जो वेव है वो सबसे बड़ी है, सबऑर्डिनेटेड वेव जो है 5 नंबर। तो उसका मतलब ये है कि मार्केट जो है जब भी नीचे आएगा तो कहीं ना कहीं 61.8% का रिट्रेसमेंट ये जो 5 नंबर की वेव बनी इसका लेगा, ठीक है, आने वाले वक्त में। तो ये जो है 5 नंबर की वेव ऊपर 18,150, 18,120 से 18,150 के आसपास जो कहीं ना कहीं जाने वाली है। उसका 61.8 गिने तो 17,870 के आसपास आएगा दोस्तों, जो हमें पता है कि वहां तक वो आ सकता है। तो इसमें क्या होगा, अभी सोमवार के, सॉरी सोमवार नहीं, सोमवार को तो छुट्टी है, मंगलवार के दिन मार्केट ओपन होगा। तो एक बार कहीं ना कहीं ये जोन में जाने की कोशिश करेगा वो 18,120 से लेकर 18,150 के जोन में, जैसा कि हमारा बात हुआ था, ठीक है। मार्केट वहां जाएगा और वहां से मार्केट कहीं ना कहीं थोड़ा सा नेगेटिव होने की कोशिश करेगा। तो अगर आपका बुलिश पोजीशन है तो एक वक्त के लिए आप प्रॉफिट बुक कीजिए दोस्तों 18,125 से लेकर 18,150 के जोन में, ठीक है। या तो फिर आप मार्केट को ऊपर निकल जाने दीजिए, 18,125 के ऊपर निकलता है उसके बाद में टेलिंग स्टॉप लॉस अपने सिस्टम के अंदर डाल दीजिए, ठीक है। टेलिंग स्टॉप लॉस अपना क्या रहेगा 18,125 का, और टारगेट जो है मे बी 150 और 180 तक ऊपर मैक्सिमम एक्सटेंड हो सकता है ये 5 नंबर का वेव, ठीक है। वो मैं क्यों बोल रहा हूँ कि उसको मैं जो है आपको वेव काउंटिंग मेथड से समझाने की कोशिश करूं तो यहाँ से ये 1 नंबर हो गया, ये 2 नंबर, ये 3 नंबर, 4 नंबर और ये 5 नंबर, जो इंटरनल स्ट्रक्चर है मार्केट का 5 नंबर का, उसके अंदर भी, ठीक है, ये 5 नंबर है वो भी जो है अभी पूरा डेवलप नहीं हुआ है। उसमें भी क्या है मैं आपको और समझाऊं डिटेल में। तो यहाँ से जो 1 नंबर में भी यहीं कहीं पर है, ये 2 नंबर यहीं कहीं पर है, ये 3 जो है डेवलप हो रहा है, तो एक 4 अभी भी यहाँ छोटा सा रिट्रेसमेंट लेकर फिर जो है इस जोन में जाएगा, ठीक है। इस हिसाब से जो है elliott wave theory का जो है अपना पॉजिटिव साइकिल खत्म होगा 15 मिनट टाइम फ्रेम का, 15 मिनट टाइम फ्रेम का पॉजिटिव साइकिल खत्म होगा। 1 our time frame का देखें तो 3 नंबर ये पॉजिटिव साइकिल खत्म होगा 1 our time frame का, और डेली टाइम फ्रेम का nifty के अंदर कहीं ना कहीं जो है 3rd number का वेव जो है डेवलप हो जाएगा, उसका इंडिकेशन एआई बेस्ड सिस्टम में हमें मिल जाएगा।
जो है यहाँ से स्टार्ट हुआ है, 1 नंबर, 2 नंबर, ये 3 नंबर जो यहाँ पर ख़त्म होगा और ये 4 नंबर जो है फिर वापस जो है नीचे कहीं ना कहीं ये वाले जोन में आता हुआ हमें नीचे की साइड दिखेगा। तो अपना स्टॉप लॉस जो है, ठीक है, आपने अगर मैं हमारी वेव प्रिंसिपल जो है, ठीक है दोस्तों, वेव प्रिंसिपल अपनी यहाँ तक अगर आता है तो सही साबित होगी और अपना स्टॉप लॉस जो है यहाँ पर बैठेगा 17,560 के नीचे। अगर इसके नीचे अगर मार्केट आ जाता है तो हम इसको सोचेंगे कि हमारा जो कहीं ना कहीं काउंटिंग है गलत हुआ है, ठीक है। तो ये स्टॉप लॉस है, ये बड़ा वाला स्टॉप लॉस है, ये हिट होगा तो हम फिर बुलिश पोजीशन नहीं लेंगे, ठीक है दोस्तों। ये हिट हो गया तो बुलिश पोजीशन हमें नहीं लेना है उसके बाद में, क्योंकि अपना वेव काउंटिंग जो है गलत साबित हो जाएगा कहीं ना कहीं। और ये हिट नहीं होता है और मार्केट मान लीजिए सोमवार को ये वाले टारगेट को अचीव कर लेता है 125 से 150 के जोन में, कहीं ना कहीं उसको अचीव करने के बाद रिट्रेस होता है नीचे और वापस हमको 17,800 से लेकर 17,900 के जोन में दिखता है, तो हम जो है बाय ऑन डिप यहाँ पर बाय करने की कोशिश करेंगे और लॉन्ग पोजीशन बाय करेंगे और अपना टारगेट जो है उसके बाद 18,300 18,500 का वापस जो है होने वाला है ऊपर की साइड में दोस्तों। तो ये था nifty के ऊपर पूरा का पूरा व्यू। मंगलवार की बात मैंने आपको क्लियरली बता दी है, मार्केट 18,125 से 18,150 के जोन में कहीं ना कहीं जाएगा, वहां से मार्केट थोड़ा नेगेटिव होगा तो आप 18,125 का टेलिंग स्टॉप लॉस डालकर आप जो है निश्चिंत होकर बैठ जाइए अगर आपका लॉन्ग पोजीशन है तो। और अगर आपका लॉन्ग पोजीशन नहीं है और आप लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप करना चाहते हैं तो आप जो है इंट्राडे के अंदर शॉर्ट ले सकते हैं। मंगलवार के दिन आप इसको उस जोन में मिलता है तो शॉर्ट कर सकते हैं। कहीं ना कहीं किस जोन में मैं आपको बताऊं, एक बार फिर से मैं समझाने की कोशिश करूंगा इसको कि अगर ये इस जोन में मिलता है तो यहाँ से आप शॉर्ट कर सकते हैं इंट्राडे के लिए, ठीक है। और आपका टेलिंग स्टॉप लॉस जो लास्ट हाई लगेगा वो रहेगा यहाँ पर, ये जोन में जहाँ पर अपना लास्ट हाई लगेगा वो अपना रहेगा स्टॉप लॉस। और यहाँ पर टारगेट अपना जो है आप 17,900 से लेकर 17,800 तक प्रिडिक्ट कर सकते हैं। इंट्राडे के अंदर ही ये पोजीशन लीजिएगा, ज़्यादा लॉन्ग की पोजीशन मत लीजिएगा। उसमें क्या है कि मार्केट अभी पॉजिटिव है और बाय ऑन डीप वाला मार्केट है, ठीक है। तो पूरा फिर ऐसा ना हो कि हम कहीं मार्केट जो है रिट्रेसमेंट लेकर वापस ऊपर निकलना फटाफट चालू कर दे और हम उस पोजीशनों में जो है फंस जाए। तो ये हो गया अपना nifty के ऊपर पूरा का पूरा एनालिसिस। अपना जो है 10-11 मिनट का वीडियो हो गया है, बट मैंने आपको डे बाय डे समझा दिया आने वाले वीक में कैसा जो है nifty काम करने वाला है। इसके बाद में हम जो है बैंक nifty के ऊपर चलते हैं दोस्तों। तो अब हम देखेंगे बैंक nifty का चार्ट।
तो दोस्तों बैंक nifty का ये चार्ट है और इसके अंदर जो है, इस चार्ट के अंदर अगर मैं आपसे अगर बात करना चाहूँ तो ये जो है कहीं ना कहीं डेली टाइम फ्रेम से बहुत ही अच्छे से निकला। और जैसा हमारा बात हुआ था कि ये वाली ट्रेंड लाइन वो ब्रेक करेगा और वो उसने किया। और उसके बाद में देखिए कैसा परफॉर्मेंस आया, 40,800 से लेकर वो 43,000 के आसपास कहीं ना कहीं निकल गया है। और यहाँ पर हमने एक जो है दो लाइनें दो रही थी लास्ट वीक में, तो उसको भी हम डिटेल में समझते हैं और अभी मार्केट हमें क्या इंडिकेशन दे रहा है बैंक nifty में वो भी देखते हैं। तो बैंक nifty में देखिए फिफ्थ वेव एक्सट्रीमली एक्सटेंडेड है अभी, और इसको मैं अगर गिनना चाहूँ तो एक अपना हो गया, ये दो हो गया, यहाँ पर 3, 4 और ये 5। तो कहीं ना कहीं एक इंडिकेशन है कि ये जो है खेल अभी थोड़ा सा बियरिश, यानी थोड़ा सा जो है इसमें धीमापन आएगा, ठीक है। 1 2 3, तो वही वाला हाल है इसमें भी दोस्तों। देखिए जैसा nifty में अपना बात हो रहा था एग्जैक्टली वही वाला हाल है यहाँ पर बैंक nifty में। 1 our time frame में हमारा इंडिकेशन है वो क्लियरली आ रहा है कि ये जो है अपना फिफ्थ वेव जो है उसके अंदर फिफ्थ वेव एक्सटेंडेड है, उसके अंदर जो पांचवा वेव है वो डेवलप हो रहा है, उसके अंदर ये थर्ड वेव है वो डेवलप जो है यहाँ पर हो रहा है। ये थर्ड वेव है, यहाँ से थोड़ा सा नीचे जाकर वापस जो है ऊपर जाने के बाद एक negative cycle ABC pattern type, ABC type develop होगी इसमें भी। तो इसमें भी सेम वही है, 15 मिनट टाइम फ्रेम में एक बार देख लेते हैं। तो वही मुझे लग रहा है कि सोमवार को कहीं ना कहीं ये अपना जो है ऊपर की साइड का काम खत्म करने के बाद बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि नीचे की साइड में अपना जो है वापस आना थोड़ा चालू कर दे। और सोमवार तो अपना छुट्टी है, फिर से मैं भूल गया, तो मंगलवार को जो है कहीं ना कहीं थोड़ा ऊपर जाने के बाद जैसा nifty का अपना बाकी काम है उसी हिसाब से अगर मैं इसका रिट्रेसमेंट एक बार देख लूँ यहाँ से, ठीक है, तो ये जो है अगर ऊपर गया तो 43,500 यानी सी यहाँ से 200 200 300 पॉइंट ऊपर जाने के बाद बहुत ज़्यादा संभावना है कि वापस जो है अपनी नेगेटिव साइकिल वो स्टार्ट करे। और अगर आपका इस के अंदर बैंक nifty के अंदर लॉन्ग पोजीशन है, ठीक है, तो मैं आपको जो है एक बार बता दूं कि आप जो है ये टेलिंग स्टॉप लॉस डाल के इसके अंदर आगे जा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर भी एक इसको भी डाल सकते हैं, 43,200 के आसपास का एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है, उसको भी हम जो है आप डाल सकते हैं अगर आपके पास लॉन्ग का पोजीशन है तो। अगर आपके पास कोई पोजीशन नहीं, फ्रेश पोजीशन लेनी है आपको, तो मैं दोस्तों आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि इसमें जो है आप कहीं ना कहीं ऊपर 43,500 के आसपास के जोन में आप जो है एक इंट्राडे पर्पस के लिए शॉर्ट पोजीशन ले सकते हैं ऊपर जाने के बाद, और उसका टारगेट जो है वो यहाँ पर मैं आपको फिर से एक बार जो है फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से गिनाना चाहूँगा। तो यहाँ पर दोस्तों ये 43,500 के आसपास जाता है तो वापस जो है ये पहला टारगेट अपना बनेगा 43,225 शॉर्ट पोजीशन के अंदर, और उसके बाद में जो है सेकंड टारगेट 43,000 का बनेगा। तो 500 पॉइंट तो क्लियरली वो मिल जाएगा आपको। और अगर आपको ऐसा नहीं करना है तो मार्केट को एक बार नीचे आ जाने दीजिए, थोड़ा नीचे आएगा, उसके बाद में हम जो बाय ऑन डीप वाला स्ट्रेटजी इसके अंदर भी जो है लगाने वाले हैं कुछ वक्त के लिए। दोस्तों अभी मार्केट जो है इस हिसाब से चार्ट पे इंडिकेशन दे रहा है कि आपको जो है शॉर्ट पोजीशन से थोड़ा परहेज करना है और ओवरनाइट कोई भी शॉर्ट पोजीशन लेकर नहीं जाना है, क्योंकि मार्केट जो है नीचे भी आएगा तो हो सकता है गैप अप खोल दे दूसरे दिन के लिए, और उसके बाद में वापस फिर नीचे आए, फिर गैप अप खोल के फिर नीचे आए, तो उसके अंदर आपका मान लीजिए ऑप्शन में काम करते हैं आप तो आपका प्रीमियम जो है खड़ा का खड़ा मार्केट उधर ही पूरा ख़त्म कर देगा दोस्तों। और तो यही है बैंक nifty के अंदर भी सोमवार जो मंगलवार को है, हो सकता है मे बी थोड़ा 200-300 पॉइंट का ऊपर जो काम बचा है वो कर ले, उसके बाद में वापस जो है उसका नेगेटिव साइकिल चालू हो जाएगा कुछ वक्त के लिए, और उसको हम जो है फर्दर जो भी इंप्रूवमेंट आएगा चार्ट के ऊपर देखेंगे। बट बाय ऑन डीप आप रखेगा बैंक nifty के अंदर। एक बार फिर से मैं इसको फिबोनाची रिट्रेसमेंट अगर लगाना चाहूँ, 1 2 3 4, और तो इसको मैं एक बार यहाँ से देखना चाहूँगा, ठीक है। तो क्या ये पैटर्न को कंफर्म कर रहा था उस वक्त में इस नीचे के जोन में? तो जी हाँ, उसने 61.8 का रिट्रेसमेंट किया है इसका, तो इसको मैं गिनूंगा 1 नंबर, ठीक है, 2 नंबर, और तो फिर ये 32 पॉइंट, तो ये ऐसा हो रहा है क्या वाकई में? उसको भी हम जो है एक बार देख लेते हैं। उसको मिनिमम जो है 23% का रिट्रेसमेंट दिखाना है और वो नहीं दिखाया। तो दोस्तों ये जो है 3 नंबर का वेव है अपना, ठीक है, और अभी वो 4 नंबर का वेव डेवलप करने के लिए यहाँ पर ऐसा आएगा, और उसका भी मैं लेवल दे दूँ अगर मे बी पॉसिबल है तो। ये 3 नंबर में 1 2 3 4 5, ठीक है, तो ऑलमोस्ट काम हो चुका है। ये 4 नंबर का वेव डेवलप करने आएगा और मे बी वो जो है 61.8 का रिट्रेसमेंट नीचे कर चुका है, 61 पॉइंट।
ठीक है, इसका रिट्रेसमेंट ऑलरेडी ये कर चुका है। तो दोस्तों ज़्यादा संभावना है कि यहाँ पर जो नीचे आएगा वो 38.2 ही आएगा, ठीक है। तो उसका भी मैं लेवल आपको निकाल के दे दूँ तो 38.2 के हिसाब से ये जो है कहीं ना कहीं 41,762 के आसपास, ठीक है। ये अगर और भी ऊपर जाता है, अगर ये और ऊपर जाता है 43,500 का जो अपना लेवल है कहीं ना कहीं यहाँ तक, ठीक है। तो ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट का लेवल भी चेंज होगा फिर से, ये देखिए दोस्तों, ठीक है। तो 41,900 के आसपास जो है वापस रिट्रेसमेंट आ सकता है आने वाले वीक में, हमको वो चीज़ होती हुई दिख सकती है। ये जो काम है बैंक nifty के अंदर होगा, तो आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है। 42,000 के आसपास कहीं ना कहीं मिलता है आपको, तो आपको जो है उस चीज़ को बाय करके जाना है। मैं एक बार उसका जोन यहाँ पर ड्रॉ कर लूँ ताकि हमको जो है इन फ्यूचर काम आए, ठीक है। ये जोन में आपको कहीं ना कहीं वो मौका देगा इसको, हाँ ठीक है, 800 से लेकर ये 960 के आसपास, ठीक है, 42,000 के आसपास। तो ये 200 पॉइंट की जो रेंज में यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ, इसके अंदर मार्केट बहुत ज़्यादा संभावना है कि इन फ्यूचर हमको आता हुआ दिखेगा दोस्तों, ठीक है। मैं ये अभी ड्रॉ करके रख देता हूँ ताकि आने वाले वक्त में हमको जो है थोड़ा आसानी रहे। तो ये हो गई अपनी पूरी बैंक nifty के बारे में बात। उसके बाद में डाउ जोन्स, तो डाउ जोन्स में दोस्तों देखिए, मैंने आपको 1 our time frame में एक बार आपको एक्सप्लेन कर दूं। मैंने यहाँ पर आपको बोला था, क्लियरली बोला था कि नीचे जो है ये कहीं ना कहीं 500 से 600 पॉइंट की जो गिरावट थी उसकी वो बाकी थी, उसने वो ख़त्म की। उसके बाद में 0 to B trend line यहाँ पर पैटर्न कंफर्मेशन किया उसने, और हमको ये सब चार्ट में जो है क्लियरली दिखा। यहाँ पर देखिए ये 0 to B trend line वहाँ पर ब्रेक हुई, ये हॉरिजॉन्टली हम अगर इसको गिने, ठीक है, तो भी अपना 0 to B trend line break हुई, तो सारी साइड से हमें कंफर्मेशन मिला कि ये फिफ्थ वेव है और ये इम्पल्सिव वेव है, और ये जो है आने वाले वक्त में और डाउ जोन्स को ऊपर ले जाती हुई हमको कहीं ना कहीं दिखेगी। अभी भी जो है Dow Jones fifth wave developing mode में है और उसने जो है कहीं ना कहीं 2 नंबर का वेव भी नहीं डेवलप किया, तो ऊपर बहुत अच्छी मूवमेंट अभी भी डाउ जोन्स में आती हुई हमको आने वाले वक्त में देखने को मिलेगी दोस्तों। तो यूएस मार्केट बुलिश है, हो सकता है ये छोटी सी एक रिट्रेसमेंट ले ले और उसके लिए भी उसको जो है थोड़ा ऊपर जाना है और वो काम उसका यहाँ फिफ्थ वेव डेवलपिंग मोड में बाकी है दोस्तों, ठीक है। तो ये हो गया डाउ जोन्स के बारे में पूरा अपना बात। आने वाले वक्त में अभी भी डाउ जोन्स थोड़ा ऊपर जाएगा, उसके बाद में उसका जो है एक नेगेटिव साइकिल आएगा, उसमें वो जो है काम करेगा दोस्तों।
तो उसके बाद में और एक स्टॉक की बात कर लेते हैं, ठीक है। अभी डेली टाइम फ्रेम में मैं शिफ्ट कर लेता हूँ सारा स्टॉक और सारे चार्ट जो है हम डेली टाइम फ्रेम पे अंदर ही डिस्कस करेंगे। तो डेली टाइम फ्रेम में फिफ्थ वेव डेवलपिंग मोड में है अपना एबी कैपिटल का, बहुत अच्छा स्टॉक है अपना, बाइंग बहुत नीचे से है। अभी कहीं ना कहीं एबी कैपिटल एक ऐसे जोन में आ रहा है जहां पर उसका छोटा सा रिट्रेसमेंट नीचे की साइड आ सकता है दोस्तों, ठीक है। एक ये हो गया, दो, ये तीन, ठीक है, ये चार और ये पाँच, ठीक है। और ये जो है ऐसा तो ध्यान रख के हमें थोड़ा जाना है आगे। AB capital 0 to B trend line अगर कहीं पर 2 to 4 trend line break होती हुई हमको दिखती है तो इसमें से हम जो है ट्राई करेंगे कि एग्जिट हो जाए। बट ओवरऑल देखें आप अगर 2 साल 5 साल का नज़रिया रखते हैं तो दोस्तों जो चीज़ मुझे चार्ट पे दिख रही है बहुत ही बढ़िया है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये जो inverted head and shoulder type का एक पैटर्न था, इसका ब्रेकआउट यहाँ पर मिला था, ठीक है। मैंने यहाँ पर भी बाय किया था, यहाँ पर भी बाय किया था, ये सारे जोन में मैंने जो है बहुत अच्छा बाइंग एबी कैपिटल के अंदर किया है। और आज मुझे मेरे पोर्टफोलियो में सबसे ज़्यादा जो अभी मैं शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट देने वाला कोई स्टॉक हो, लॉन्ग टर्म में तो दूसरे है ही, बट शॉर्ट टर्म में कोई अगर मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अच्छा दिया हो मुझे किसी स्टॉक ने तो वो एबी कैपिटल है दोस्तों। और इसलिए मेरे लिस्ट में जो है वो सबसे पहले आता है। तो ये मंथली टाइम फ्रेम में देखिए बहुत ही जल्द आने वाले वक्त में ये 250 का टारगेट अचीव करेगा दोस्तों, ठीक है। ये टारगेट आने वाले वक्त में बहुत ही जल्द देखने को मिलेगा। ये टारगेट भी आता हुआ हमको देखने को मिलेगा बहुत जल्द, और ये टारगेट भी आता हुआ हमको मिलेगा बहुत जल्द एबी कैपिटल में, क्योंकि उसकी अभी पॉजिटिव साइकिल स्टार्ट हो चुकी है बड़ी टाइम फ्रेम की, ठीक है। 1 नंबर, 2 नंबर, ये 3 नंबर है, और 3 नंबर अगर एक्सटेंडेड हुई तो 2 से 4 महीने के अंदर ही हमें जो है ये टारगेट हमारे अचीव होते हुए देखने को मिलेंगे एबी कैपिटल के अंदर दोस्तों। उसके बाद में ल्यूपिन देख लेते हैं। ल्यूपिन मल्टी बैगर, जैसा मैं हमेशा ल्यूपिन को मल्टी बैगर ही बोलता हूँ, क्यों बोलता हूँ, यहाँ पर देखिए ये जो चीज़ है अगर मैं आपको बताऊँ जो बड़े बड़े लोग काम करते हैं इसी चीज़ पे करते हैं। 200 EMA के आसपास कंसोलिडेशन मंथली टाइम फ्रेम का है, जब भी निकलेगा 5x तो मिनिमम जाएगा, ठीक है। ल्यूपिन 700 है अभी, 620 पे भी ये बोला था, 630 पे भी ये बोला था, ठीक है। ये सारे जोन में मैंने यही बात मैंने की थी। विप्रो में दोस्तों बायबैक है तो ऊपर की साइड निकल रहा है, अभी बायबैक का इम्पैक्ट है इसलिए निकल रहा है या क्या है वो, बट हमारा चार्ट है वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से बोल रहा है विप्रो को बाय करना चाहिए। उसका जो है सी वेव डेवलप खत्म हो चुका है यहाँ पर, और जैसे ही उसने ख़त्म किया तुरंत उसने बहुत अच्छी पॉजिटिव मूवमेंट दिखाई है। तो क्या ये पॉजिटिव मूवमेंट जो है वो बायबैक की वजह से है या उसका सी वेव खत्म हो गया उसकी वजह से है, ठीक है। तो यही ब्यूटी है elliott wave theory की कि हमको पता नहीं चलता है कि elliott wave के हिसाब से इसका करेक्शन खत्म हो गया इसलिए ऊपर जा रहा है, या फिर जो न्यूज़ अभी अभी लगा है विप्रो का उसकी वजह से ऊपर जा रहा है, ठीक है। बट इसको जाना ऊपर है, डेफिनेटली जाना है। आने वाले फ्यूचर में दोस्तों बहुत अच्छे टारगेट देखने को मिलेंगे। हो सकता है अभी शॉर्ट टर्म में ही ये जो है 411 412 के आसपास जाए, उसके बाद में 440 के आसपास का टारगेट विप्रो के अंदर हमें आता हुआ देखने को मिलेगा दोस्तों। तो ये था हमारा विप्रो IT sector का जैसा जिस हिसाब से काम चल रहा है, सब लोग IT sector के अंदर बहुत ज़्यादा बियरिश है। और मैंने एक वीडियो भी डाला था कि क्या IT sector का बॉटम बन चुका है, ठीक है। उस वक्त पे जब सब बोल रहे हैं कि IT sector में बहुत मारकाट मची है, ये हो जाएगा ये हो जाएगा, उस वक्त में मैंने वीडियो डाला था कि क्या IT sector का बॉटम बन चुका है दोस्तों। टेक महिंद्रा में थोड़ा सा हमें डराया लास्ट जाते जाते शुक्रवार को तो और ज़्यादा डराया, ठीक है। ये लेवल, ये जो यहाँ पर उसका सपोर्ट था उसको उसने कहीं ना कहीं टच किया, लगा भी था जिस स्पीड से कि जाए नीचे ना चला जाए, बट देखो उसने वापस जो काम किया लास्ट वीक में, क्लोजिंग जो है नेगेटिव नहीं दी अच्छे से। और शुक्रवार की स्पेशली बात करूँ तो 980 के आसपास ओपन हुआ था दोस्तों, वहाँ से वो सिंगल हैंडेड ऊपर वापस जो है बहुत अच्छी मूवमेंट के साथ 1000 और तो 40 रुपये का मूवमेंट एक ही दिन में उसने पॉजिटिव साइड दिखाया है। क्या कुछ ऐसा है जो हमको पता नहीं है, क्या कुछ ऐसा चल रहा है न्यूज़ में जो हमको पता नहीं है, बट मैं अभी भी टेक महिंद्रा के अंदर बुलिश हूँ और अभी भी मैं जो है इसको अक्यूमुलेट करना का ही राय दूंगा आपको, ठीक है। उसके बाद में टेक महिंद्रा बाद में देखेंगे तो Mahindra life space weekly time frame में फोर्थ वेव डेवलप हो चुका है, फिफ्थ वेव के लिए उसको ऊपर जाना है। इस जोन में मिलेगा हमको मौका तो हम इसमें से जो है प्रॉफिट भी अपना बुक करेंगे दोस्तों, ठीक है। डेली टाइम फ्रेम में भी वही है, फोर्थ वेव डेवलप हुआ है, फिफ्थ वेव रेडी हो चुका है और मंथली में भी वही है। तो इसमें कुछ और हमें बताना नहीं है और कुछ बात हमें जो है महिंद्रा लाइफ स्पेस में नहीं करना है। नेक्स्ट चार्ट पे चले जाते हैं, टाटा मोटर्स, उसमें भी सेम है, जहां पहले लगा कि ये टाइम पे ये जो है ऊपर चला जाएगा, फिर से साइडवेज हुआ, फिर अभी जा रहा है, ठीक है। बट 560 का लेवल तो मिनिमम उसका अभी जो है चार्ट के ऊपर हमें कहीं ना कहीं आता हुआ दिख रहा है दोस्तों। टाटा मोटर्स में NHPC multibagger है, जैसा हमारा बात हुआ, हो सकता है कुछ वक्त के लिए साइडवेज हो, बट ये स्टॉक है, बेचने वाला स्टॉक नहीं है इस लेवल पे, ठीक है। इसको आप अक्यूमुलेट कीजिए और खरीदिए, मौका मिलता है, नीचे आता है 35 रुपये के आसपास, 10 रुपये सस्ता होता है तो और इसको बाय कीजिए। एग्जिट होने के बारे में मत सोचिए। SJVN दोस्तों यहाँ पर जो कंसोलिडेशन हुआ, ये एक कप एंड हैंडल टाइप का पैटर्न उसने बनाया, ठीक है। तो मैं एग्जैक्ट आपको ड्रॉ करके दिखाऊँ तो ये एक तो यहाँ पर ऐसा ये जो बना रहा है कप एंड हैंडल टाइप, उसको भी बोल सकते हैं। और छोटा देखे तो यहाँ पर भी उसने जो है कप एंड हैंडल टाइप बनाया है, ठीक है। तो उसको भी हम जो है यहाँ ये ब्रेकआउट था उसका 30-31 के आसपास, और उस ब्रेकआउट को उसने नीचे आकर रिटेस्ट किया है, तो हो सकता है आने वाले वक्त में 50 रुपये तक के टारगेट हमें SJVN में देखने को मिल सकते हैं दोस्तों। उसके बाद में सेल, देखिए मैं शांति से एकदम हर एक चार्ट को आसानी से आपको समझाते समझाते जो है आगे जा रहा हूँ। थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा, चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। वैसे मुझे यूट्यूब और जो SOE का जो रहता है उसके अंदर तो बोलता है कि आप ट्राई कीजिए 20 मिनट में वीडियो को ख़त्म कीजिए, बट मैं जो है उनकी बात ना मानते हुए उसका इम्पैक्ट जो है मुझे हो सकता है थोड़ा सा यूट्यूब की परफॉर्मेंस में चैनल के, बट उसको जो है इग्नोर करके मैं आपको सारे के सारे चार्ट अच्छे से समझा रहा हूँ। सेल कंसोलिडेशन है दोस्तों, 15 साल का कंसोलिडेशन है, इसको हल्के में मत लीजिएगा। अगर निकलेगा बहुत ज़्यादा चांसेस है, पॉसिबिलिटी है कि ये जो है मार फाड़ कर दे ऊपर की साइड में और मल्टी बैगर बन जाए सेल, ठीक है। वैसे तो लोग कहते हैं कि सरकारी कंपनियां कभी मल्टी बैगर होती नहीं है, बट अगर अपॉर्चुनिटी अगर हमको मिले है ऐसी तो थोड़ा बहुत अपना जो है वैसे भी मेटल सेक्टर में हम डाल के रखते हैं थोड़ा बहुत, तो उसके लिए, और मेटल सेक्टर का करेक्शन कहीं ना कहीं ख़त्म भी हो रहा है बड़ी टाइम फ्रेम का, तो इसीलिए मैंने सेल में भी थोड़ा बहुत जो है मेरा पर्सनली होल्डिंग इसके अंदर करके रखा है और रिकमेंड भी मैंने बहुत सारे लोगों को किया है सेल। MRPL specific video बनाना पड़ा मुझे, आना पड़ा मिड वीक फ्राइडे को I think मैं आया था MRPL के ऊपर, पूरा का पूरा मैंने वीडियो डिटेल में बताया आपको। ये मल्टी बैगर है और इसने जो है अपने सारे के सारे मल्टी बैगर होने की कैरेक्टरिस्टिक है वो साबित की है। क्यों? क्योंकि यहाँ सी वेव डेवलप होने के बाद जो ये मूवमेंट आया है दोस्तों बहुत अच्छा है, और उस मूवमेंट को ये मान लीजिए एक नंबर है, अभी मंथली टाइम फ्रेम में ये एक नंबर मान लीजिए बन गया, ठीक है। तो ये 2 नंबर है और यहाँ पर जो है 3 नंबर डेवलप होगा, जो कि हो सकता है 200, 250, 300 रुपये के टारगेट MRPL के अंदर हमको देखने को मिले आने वाले वक्त में। तो ये था MRPL के ऊपर डिटेल वीडियो मैंने डाला है, आप जा सकते हैं और उस वीडियो को जो है अच्छे से समझ सकते हैं। PNB monthly time frame के 200 EMA के आसपास बहुत जल्द आएगा, 90 रुपये के आसपास उसका जो वो प्राइस है। और डेली टाइम फ्रेम में देखिए दोस्तों, एक बार मैंने उसको ये स्टार्ट किया था रिकमेंड करना, और जब से मैंने आपको खोला उसके बाद 44 तक आया, मैंने बोला ये ऊपर निकलेगा। और यहाँ पर जो है दो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट उसने दिया है। कौन कौन सी देखिए, यहाँ पर एक ये वाले ट्रेंड लाइन यहाँ पर जो अपनी बनती है उसका भी ब्रेकआउट इसने यहाँ पर दे दिया, ठीक है, 47 48 के आसपास। और उसके बाद में ये 0 to B trend line अगर छोटे टाइम फ्रेम में जाएंगे तो उसका भी ब्रेकआउट यहाँ पर इसने जो है दे दिया है दोस्तों। तो ये बहुत अच्छा इंडिकेशन है और आने वाले वक्त में PNB जो है बहुत ज़्यादा संभावना है कि अच्छी तेज़ी की मूवमेंट आएगी और इसके अंदर 65 रुपीज़ तक के टारगेट तो अभी भी अपने चार्ट के ऊपर जो है यहाँ पर ओपन है दोस्तों। उसके बाद में REC, तो REC fifth wave develop कर रहा है और उस फिफ्थ वेव को अगर हम एक बार गिनना चाहे, ठीक है, यहाँ से भी गिने 1 2 तो ये 3, ठीक है, ये हो सकता है संभावना कि अभी थर्ड वेव हो, या फिर और एक संभावना इसका ये भी है कि अगर यहाँ से कैलकुलेट कर रहा है तो 1 2 3 4 और ये 5, ठीक है, तो लास्ट स्टेज में हो तो फ्रेश पोजीशन हमें नहीं लेनी चाहिए REC में, और अपने सिस्टम पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लेनी चाहिए। और वो ट्रेंड लाइन है यहाँ पर ऑलरेडी मैंने डाल के रखा है वही ट्रेंड लाइन को, तो इसको आपको स्टॉप लॉस, ठीक है, इन्वेस्टमेंट का स्टॉप लॉस आपको गिनना है ये वाला जो ये मैंने नीचे डाल के रखा है ना यहाँ पर, ये वाला, ठीक है। और उसके अलावा ये वाला भी अभी तो बन सकता है, अगर हम प्राइस एक्शन के हिसाब से इसको गिने तो ये वाला भी अपना स्टॉप लॉस जो है 124 का बन सकता है इन्वेस्टमेंट के लिए, ठीक है। बट कहीं ना कहीं ये जो है ध्यान रखने वाला स्टॉक है। अदानी एंटरप्राइज, तो इसमें देखिए हमने जो ये ट्रायंगल बनाया था कहीं ना कहीं बाहर निकलने की कोशिश की है, तो ये 2500 तक जाएगा आने वाले वक्त में, मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है। अभी ये कौन सी स्पीड से जाएगा, धीरे धीरे जाएगा, ऐसा करेगा या फिर ऐसा करेगा, वो मैं नहीं आपको एग्जैक्टली बता सकता, बट इसका कहीं ना कहीं इंडिकेशन है ऊपर की साइड जाने का, और मुझे लग रहा है ये टाइम वाइज करेक्शन करके जाएगा, ठीक है। ये जो है टाइम वाइज करेक्शन करके ऊपर जाएगा। और अगर ये वाली लाइन अपनी ब्रेक हो गई नीचे की साइड, इसको एक्सटेंशन अगर थोड़ा मैं दे दूं, ठीक है, ये वाली लाइन अगर नीचे की साइड ब्रेक हो गई और या तो नीचे आ गया तो ये शॉर्ट के लिए अपना टारगेट ये 1300-1400 रुपये वाला टारगेट जो है बन जाएगा अदानी एंटरप्राइज के अंदर दोस्तों। तो अदानी एंटरप्राइज के बारे में हमने डिस्कस कर लिया। उसके बाद में जो है हम अदानी पोर्ट स्पेशल के बारे में देखिए, बहुत अच्छा लगता था ये चार्ट मुझे, आपको मैं बताऊँ, एक वक्त था कि जब ये स्टॉक है, मैं इसको ख़रीदने के लिए वेट कर रहा था कि कब नीचे आए और मैं बाय करूँ, कब नीचे आए और बाय करूँ मैं, ठीक है। और यहाँ पर कहीं पर ये 350 के आसपास में मैंने एंट्री लिया था और मेरा प्रॉफिट जो है यहाँ पर बुक किया था मैंने 800 रुपये के आसपास, ठीक है। तो ये पूरी की पूरी जो मूवमेंट है ना, पूरी की पूरी मूवमेंट इस स्टॉक के अंदर मैंने अच्छे से इसको जो है खाया था। और हमको उस वक्त पे हमको बताया गया था कि ये जो साइडवेज हो जाएगा। उस वक्त मेरी ट्रेनिंग भी थी, तो हमको बताया था इसी जोन में कहीं ना कहीं कि ये साइडवेज जो है हो जाएगा। तो वैसा ही हुआ एग्जैक्ट। उसके बाद ये फिर ऊपर निकला, उस वक्त मैं उसको बाय नहीं कर पाया और मुझे लगा कि यार कहीं ना कहीं मुझसे कहीं अच्छी चीज़ जो है छूट गई है, ठीक है। बट ऐसा नहीं हुआ, वापस ये जो अदानी वाला हुआ और ABC, तो हो सकता है ये सी डेवलप करने नीचे आए, ठीक है, और ना भी आए, क्योंकि चार्ट के ऊपर अगर मैं आपको दिखाऊं तो क्या है, और एक चीज़ है देखिए यहाँ पर अपना AI based system बोल रहा है ABC, ठीक है। बट यहाँ पर अगर अदानी पोर्ट ने ये ट्रेंड लाइन ब्रेक कर दी, अच्छे से समझिए आप, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन अगर उसने ब्रेक कर दी ये वाली, तो ये जो है पूरा का पूरा खेल खत्म हो जाएगा। कैसे, मैं फिर से आपको अच्छे से समझा दूँ तो कि ये जो है ABC pattern हो जाएगा उसका। और अगर मुझे ABC मिल जाए ये वाला, ठीक है, ये A हो जाएगा, इसका B हो जाएगा, और सॉरी मैं सही से ड्रॉ नहीं कर पाया, ठीक है। elliott wave card यहाँ से टूल मैंने सिलेक्ट किया, ये उसका A हो जाएगा, ये B हो जाएगा और ये उसका C हो जाएगा। तो समझ लीजिए कि उसका करेक्शन यहाँ पर जो है ख़त्म हो गया, ठीक है, उसका करेक्शन जो है ये ख़त्म हो गया। अगर ये जो है यहाँ पर ये वाले ट्रेंड लाइन को काट देता है, ये वाले ट्रेंड लाइन, ठीक है, इसको अगर काट दिया तो आप समझ लीजिएगा कि ये जो है ख़त्म हो गया अपना काम और ये ऊपर की साइड निकलना वापस जो है चालू कर देगा, ठीक है। तो अपने लिए बाइंग हो जाएगा, बाइंग अपॉर्चुनिटी 700 के आसपास वापस फिर से, जहां पर हमें उसमें से एग्जिट हुए थे, तो अपना वक्त जो था वो बच गया दोस्तों। ऐसा समझ के आप इसमें रखिएगा ये, ठीक है। मैं ड्रॉ करके रखता हूँ ताकि हमको जो है समझने में आसानी हो। इसका रेड कलर कर देता हूँ, ठीक है, तो हमको जो है आसानी रहे। उसके बाद अदानी पावर, तो अदानी पावर ने तो अपना जो ट्रायंगल बनाया था उसको ब्रेक करके बाहर निकला है। 0 to B trend line में डालना चाहूँगा इसके ऊपर भी यहाँ पर, ठीक है। ये अगर ब्रेक हो गया तो अपने जो ये वेव इम्पल्सिव हो जाएगा और हम जो है इसके अंदर कहीं ना कहीं पॉजिटिव रिएक्ट करना लगेंगे अदानी पावर के अंदर।
उसके बाद में अदानी ग्रीन, अदानी ग्रीन दोस्तों वैसे देखें तो हमारा elliott wave system बोल रहा है कि उसका करेक्शन ख़त्म हो चुका है, ठीक है, और उसने टॉप जो है 2022 अप्रैल में लगा दिया था, तो एक साल तो ऑलमोस्ट उसका वैसे हो गया 2023 अप्रैल तक, ठीक है। तो अगर ये वीकली टाइम फ्रेम के 200 EMA के आसपास कंसोलिडेशन करना चाहता है अदानी ग्रीन, तो 6 महीने और लगाएगा यहाँ पर, ठीक है, अप्रैल से 6 यानी अक्टूबर तक। और अगर अक्टूबर के बाद वो ख़त्म करने के बाद यहाँ से निकला तो ये उसका हो गया 1000, 1000 1200, तो 1200 का 1.5 आप ऊपर की साइड गिन ले तो ये 1200 का अगर डबल गिने तो 2400 और उसके ऊपर 600 और डाल दीजिए, 3000 तक का टारगेट अदानी ग्रीन में, ठीक है। अक्टूबर के तब तक इसके ऊपर जो है बहुत अच्छा ध्यान रखिएगा आप, और हो सकता है मैं भी ट्राई करूंगा इसके अंदर फिर से एंट्री लेने के लिए, और उसका नेगेटिव साइकिल अगर ख़त्म हो गया, हमको इंडिकेशन आया, तो अदानी ग्रीन बहुत अच्छा स्टॉक है और 3000 तक का टारगेट दोस्तों मैं अभी से बता दूं आ सकता है अदानी ग्रीन के अंदर। अदानी विलमार्ट चार्ट डेवलप नहीं है और फिर भी हमने यहाँ पर ट्रायंगल ड्रॉ करने की कोशिश की थी, 1 2 3 4 5, और यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी है, हम इसको ड्रॉ करना चाहे। यहाँ से हम इसको 1 गिन दे, 2 गिन दे, ये 3, ये 4 और ये 5, ठीक है। तो ओके, थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक है, इसको मैं 5, इसको मैं 4 और ये 3 जो है नीचे छूट गया, थोड़ा सा क्लिक जो है वो हो गया इसकी वजह से दोस्तों। तो AWL में भी दोस्तों देखिए, आप अगर पोर्टफोलियो टाइम से आपने बाय करके रखा है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा ग्लिच आ रहा है दोस्तों, हाँ ठीक है। तो ऐसा ही एग्जैक्ट कुछ हो सकता है पैटर्न, और उसको मैं जो है अच्छे से आपको समझाना चाहूँगा। थोड़ा सा I think AWL में हम चलेंगे पहले, वहाँ पर अपना जो थोड़ा सा काम बाकी रह गया है आपको, चलिए क्या हो गया यार, ओके ठीक है, अभी सही होगा। फिर से मैं ट्राई करता हूँ इसको ड्रॉ करने के लिए आपको, ताकि आप जो है समझ पाए। और AWL क्योंकि चार्ट डेवलप नहीं है तो काफ़ी लोग जो है यार पूछते रहते हैं कि इसमें यार क्या करे, क्या हो रहा है, ठीक है। ये 2 नंबर हो गया, अभी सही से 3 नंबर चल जाए अपना, ये 4 नंबर हो गया, और जो कहीं ना कहीं इसको हम 5 नंबर बोल सकते हैं दोस्तों, ठीक है। और अगर इसको 5 नंबर ना बोले, ABC और ये B हो गया, तो और एक संभावना है, 1 2, यहाँ पर ये 3, ये 4 और ये 5 बन गया। उसके बाद में और देखिए दोस्तों मज़ा आएगा थोड़ा सा बैक कास्टिंग आप भी देख लीजिए ताकि आपको भी है इन फ्यूचर जो है काम आई ये सारी चीज़ें। उसके बाद में मैं यहाँ पर ABC डालता हूँ, ठीक है। ए हो गया, ये बी हो गया और ये सी हो गया। इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ, इसको मैं जो है ब्लू कलर डाल देता हूँ, ठीक है। ABC हो गया। उसके बाद में तो ये छोटी टाइम फ्रेम का ABC हो गया। और ओवरऑल अगर बड़ी टाइम फ्रेम की बात करूँ तो ये बड़ी टाइम फ्रेम में यहाँ पर ए बनेगा, बी बनेगा और ये सी बन रहा है, ठीक है। तो हो गया ओवरऑल टोटल अपना जो है बैक कास्टिंग हमने कर लिया इसके अंदर चार्ट के ऊपर। और इस ABC को जो है हम थोड़ा सा सेटिंग में जाकर उसका, ठीक है, तो ये हो गया अपना ABC और यहाँ पर ABC हुआ। और इसके बाद में यहाँ पर 1 2 3 4 5 या 1 2 3 जिगजैग, सारा का सारा काम सिंपल जिगजैग में हो रहा है, वो भी देखिए कैसे, ठीक है। इसको मैं सेटिंग में जाकर फिर से इसको चेंज करता हूँ और इसका जो है चेंज कर लेता हूँ ताकि हम समझ पाए। ABC बना, उसके बाद में ये सी वेव जो है 5 वेव में डेवलप होना चाहिए जैसा कि हम जानते हैं, तो उसको हम 5 वेव एक बार फिर से ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ये हो गया 1, ये कहीं ना कहीं 2 और यहाँ पर ये 3, ये 4 और ये 5। तो चांसेस है दोस्तों कि AWL में भी कहीं ना कहीं जो करेक्शन अपना ख़त्म हो गया हो और आने वाले वक्त में AWL भी जो है अच्छा परफॉर्म कर सकता है। तो इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए डेफिनेटली इसको बाय करके हमें रखना चाहिए और बहुत अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है अगर मुझे पूछे तो, ठीक है। अदानी ट्रांस तो उसमें हमारा बात हुआ था लास्ट में, जैसा वैसा का वैसा ही है कि ये जो है कहीं ना कहीं इस हिसाब से यहाँ कंसोलिडेट होगा इस टाइम फ्रेम के अंदर। अभी मैं जो है थोड़ा सा जल्दबाजी करूंगा, क्यों? क्योंकि अपना वीडियो जो है कुछ ज़्यादा लंबा हो चुका है, 40 मिनट के आसपास ऑलरेडी हो चुका है। अदानी टोटल गैस, इसमें भी जैसा हमारा बात हुआ था कंसोलिडेशन होगा, साइडवेज हो जाएगा ये स्टॉक, ठीक है। बहुत ज़्यादा ये लाइनों को नीचे आने देगा और उसके बाद में जो ऊपर की साइड निकलने की कोशिश करेगा, ठीक है। उसके बाद में अंबुजा सीमेंट, अंबुजा सीमेंट में ट्रायंगल ब्रेक करता हुआ दिख रहा है, तो ये अपना पॉजिटिविटी दिखा रहा है, ठीक है। इसमें देखेंगे आने वाले वक्त में अगर मौका मिलता है और अच्छा साइन आता है, 0 to B trend line break होता हुआ दिखता है हमें, जो हम यहाँ पर चार्ट पर डाल लेते हैं अभी से, ठीक है।
तो ये 0 to be trend line या तो ये ट्रेंड लाइन एक टाइप का यहाँ पर है, तो एक अच्छा ही साइन है अभी भी। बट 200 डेली टाइम फ्रेम के 200 के ऊपर निकलने दीजिए, 20-25 रुपये महंगा लेंगे, बट आने वाले वक्त में हमें जो है हो सकता है ये फ़ायदा करवा जाए। औरो फार्मा जैसा हमारा बात हुआ था दोस्तों कि मैंने आपको बताया भी था कि ये जो कहीं ना कहीं 600 के आसपास जो है जा सकता है मैक्सिमम एक्सटेंडेड लेने के लिए, तो वही एग्जैक्टली होता हुआ दिख रहा है। अभी यहाँ पे औरो फार्मा एक छोटा सा रिट्रेसमेंट नीचे की साइड लेगा और वो रिट्रेसमेंट जो है यहाँ से ये फोर्थ वेव के रूप में होगा दोस्तों, ठीक है। तो जैसा हमारा चार्ट इंडिकेट कर रहा है 550 के आसपास वापस वो जो है आ सकता है इन फ्यूचर। उसके बाद में BEL, तो BEL ने जो है अपना फोर्थ वेव डेवलप कर लिया है और ऊपर की साइड में कहीं ना कहीं जो है 111, 117 और 127 का टारगेट ओपन कर लिया है डेली टाइम फ्रेम के अंदर। तो ये जो है अपॉर्चुनिटी है, आप बाय कर सकते हैं BEL के अंदर। आपको जो है 20% तक का टारगेट बहुत ही कम वक्त में आपको आता हुआ दिख सकता है। IRB 19 रुपये तक नीचे जा सकता है। अगर आप बाय भी करते हैं, इन्वेस्टमेंट भी करते हैं, तो आप इसको जहन में रखिएगा, आपका स्टॉप लॉस जो है यहाँ तक जाता है नीचे की साइड में दोस्तों। अशोक लेलैंड बहुत अच्छा मूवमेंट आया अशोक लेलैंड के अंदर और डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से जो है उसने अपना सी वेव भी डेवलप कर लिया। तो यहाँ पर जो है अगर मैं ट्रेंड लाइन डालना चाहूँ तो ये ट्रेंड लाइन अपनी हो गई, ये ब्रेक होने के बाद एक ये भी उसका ट्रेंड लाइन बनेगा। ये दोनों लेवल ब्रेक होने के बाद ये जो फुल्ली बुलिश हो जाएगा यहाँ से 10 रुपये ऊपर बढ़ने के बाद, ठीक है। बाकी 150 के आसपास जो है एक हर्डल तो उसको जो है आने वाला है, प्रॉब्लम क्रिएट करने वाला है। उसके बाद में दोस्तों अशोक लेलैंड के बाद ताज जीवीके, तो ताज जीवीके तो जैसा अपना बात हुआ था कि कहीं ना कहीं जो है ये स्टॉक ये अपना फिफ्थ वेव डेवलप कर रहा है डेली टाइम फ्रेम का, ऊपर जाना है उसको और 270 280 के आसपास जाता हुआ दिखेगा। RVNL देखिए फिफ्थ वेव डेवलप कर रहा है डेली टाइम फ्रेम के अंदर, तो उसमें भी जैसा हमारा बात हुआ और जिस हिसाब से वो निकल रहा है अच्छा है, होल्ड कीजिए आप इसको, ठीक है। आपका स्टॉप लॉस जो है अभी ये वाला हो जाएगा, नया स्टॉप लॉस बन जाएगा आपका अगर मैं ड्रॉ करना चाहूँ चार्ट के ऊपर, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये 100 रुपये के आसपास का जो है इन्वेस्टमेंट के लिए आपने अगर लिया है तो ये स्टॉप लॉस हो जाएगा। और अगर आप इसको और अक्यूमुलेट करना चाहते हैं नया फ्रेश पोजीशन, तो वेट कीजिए, आने वाले वक्त में आपको जो है इसमें ज़रूर से ज़रूर मौका जो है मिलेगा दोस्तों। तो ये बात हो गई अपनी RVNL के बारे में। RVNL के बाद M&M, तो M&M ने 1150 1050 का आसपास मैंने बोला था आएगा, आया भी है और अगर कहीं ना कहीं बात करूँ, अभी भी उसका इंडिकेशन है कि और वो नीचे जा सकता है 1050 के आसपास के जोन में, तो इसको हम देखेंगे फर्दर मूवमेंट। और अभी जो है फ्रेश पोजीशन लेने की जल्दबाजी मत कीजिए, थोड़ा वक्त दीजिए इसको M&M को, जो है 1 से 1.5 महीने में इसका जो है हमें पता चल जाएगा कि ये और नीचे आएगा या नहीं आएगा, ठीक है। और टाटा स्टील की अगर बात करें तो इसका तो अपना जैसा बात हुआ था ऊपर की साइड में, और वीकली टाइम फ्रेम में अपना टारगेट भी था 170 175 के आसपास का, ठीक है। तो उसको हम जहन में रख के चलेंगे, बहुत अच्छा स्टॉक है। और ये 0 to B trend line यहाँ पर अपना फिर से मैं इस चार्ट के ऊपर भी जो है डालना चाहूँगा, ठीक है, इस हिसाब से। और यहाँ पर ये हो गया, ठीक है। तो अगर ये निकल जाता है तो अच्छा है, वरना वापस जो है 92 90 रुपीज़ के आसपास आ सकता है और अपना वीकली टाइम फ्रेम के 200 के ईएमएस के आसपास जो है कंसोलिडेशन आकर वापस जो है कर सकता है टाटा स्टील। बट जिस हिसाब से मेटल सेक्टर निकलने वाला है पूरा का पूरा, टाटा स्टील के अंदर मैं जो है बहुत बुलिश हूँ। रिलायंस की बात कर ले, रिलायंस में उसने अपना सी वेव डेवलप कर लिया वीकली टाइम फ्रेम का, और अभी जो है बहुत अच्छा ऊपर निकला। उसके बाद में 300 रुपये तो ऑलरेडी बढ़ चुका है दोस्तों, जहां से हमारी बात हुई वहां से 300 रुपये और बढ़ चुका है स्टॉक। तो बहुत अच्छा स्टॉक है रिलायंस, डेफिनेटली होल्ड कीजिए, आने वाले वक्त में जो है बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाकर आपको ये भी दे सकता है। जीई पावर, तो जीई पावर में दोस्तों कहानी की हमारी बात हुई थी, बट मैं वो कर नहीं पाया, आपको पूरी स्टोरी इसकी समझानी है मुझे और क्यों मैं इसके अंदर बुलिश हूँ वो बताना है, ठीक है। तो बाद में देखेंगे, बट फिलहाल मैं बुलिश हूँ, डेफिनेटली बाय कीजिए, आप आंखें बंद करके बाय कीजिए। जिस हिसाब से ये स्टॉक है, हो सकता है आने वाले वक्त में ये मल्टी बैगर साबित हो। HDFC, तो HDFC में वीकली टाइम फ्रेम का थर्ड वेव यहाँ पर डेवलप होता हुआ हमको दिख रहा है, ठीक है। तो और भी आगे जाएगा, ये बहुत अच्छा स्टॉक है। 4000 का टारगेट मेरा था इसके अंदर जब ये 2100 पे था और तब मैंने बाय किया था, तो मेरे पास है, पड़ा है, होल्ड है, कुछ जल्दबाजी नहीं है, निकलने देते जाने देते इसको, ठीक है। जुबिलियंट फूड बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। देखिए ये पैसे बनाने की कुछ अपॉर्चुनिटी होती है, कुछ अपॉर्चुनिटी होती है स्ट्रेस रिलीज वाली। अगर आप HDFC में पैसा डाल के बैठ गए हैं और वो भी सस्ते दाम पे, तो आपको कुछ नहीं करना है। आप समझ लीजिए कि आप अपना लाइफ जिए, आराम से काटिए, ठीक है। और अगर आप अपॉर्चुनिटी चाहते तो आप अभी भी आपके पास पैसा है और आप चाहते हैं कि आपको और कोई स्टॉक मिले, तो देखिए ये जुबिलियंट फूड, ठीक है, बहुत अच्छा टारगेट के साथ में स्टॉप लॉस रिस्क रिवॉर्ड देखो, देखे दोस्तों ये सिस्टम का बहुत अच्छा जो मुझे लगता है ना सबसे बेस्ट पॉइंट यही है कि अपना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो एकदम फेवरेबल रहता है, एकदम जीरो टाइप रहता है। यहाँ पर मेरा अगर मैं एंट्री लेता हूँ, ठीक है, मान लीजिए ये पॉइंट पे मैंने इसमें एंट्री लिया, अगर मैं आपको ये पोजीशन लॉन्ग की ड्रॉ करके दिखाऊँ, ये पॉइंट पे मैंने इसका पोजीशन लिया तो अपना जो है ये स्टॉप लॉस बैठता है 641 का, सॉरी फॉर 411 का स्टॉप लॉस बैठता है, ठीक है, 411 का स्टॉप लॉस बैठता है। और अपना टारगेट जो है यहाँ से ऊपर, यहाँ पर देखिए दोस्तों कितना कितना फेवरेबल ट्रेड है। ऐसा फेवरेबल ट्रेड दोस्तों कहीं नहीं देखा होगा आपने। और इसका रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखिए, ठीक है, बहुत ही अच्छा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है और बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके पास में पैसा कमाने की दोस्तों। जुबिलियंट फूड, इसके बाद में नेक्स्ट इंडियन होटल, तो इंडियन होटल है, बी वेव का इंडिकेशन है, बट अगर इस पॉइंट को क्लोज कर दिया, ऊपर क्रॉस कर दिया, तो ये हो सकता है कि बी वेव ना हो, फिफ्थ वेव हो। यहाँ पर ये जो है एक्सटेंडेड फिफ्थ वेव हो, देख सकते हैं इसको फर्दर आगे आने वाले वक्त में। बट कहीं ना कहीं जिस हिसाब से जो कैंडल है ये दे रहा है, ठीक है, जो ये कैंडल इसने दी, यहाँ पर ये अनसर्टेनिटी वाली कैंडल दी, तो चांसेस बहुत ज़्यादा है कि ये बी वेव हो और सी वेव यहाँ तक ही आएगा। फिर ये बी वेव है तो सी वेव यहाँ तक ही आएगा, इस जोन में ही कहीं, ठीक है, इतना इतना नीचे नहीं आएगा। Indian hotel fresh position avoid कीजिए इंडियन होटल में। और बाकी जो है मैं आपको अगर बताऊँ तो आप एग्जिस्टिंग पोजीशन है तो आप वेट कर लीजिए, अभी ऑलरेडी टॉप पे तो आप निकल नहीं पाए और ऑलमोस्ट टॉप पे भी है, तो आप एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए चार्ट के ऊपर, लक्ष्मण रेखा डाल लीजिए और आपको पता रहे कि वहाँ से मुझे जो है एग्जिट होना है। तो दोस्तों ICICI bank एक छूट गया है बीच में, तो उसको हम देख लेते हैं। थोड़ा सा जो है वीडियो लंबा हो चुका है, बट हर एक चार्ट को, हर एक स्टॉक को मैं आपको अच्छे से समझा रहा हूँ। छोटी सी छोटी चीज़ जो मुझे दिख रही है वो मैं आपके साथ में इसमें डिस्कस कर रहा हूँ। फ्रेश पोजीशन अगर आप ICICI bank में अभी लेते हैं तो आप जो है स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखेगा ये कैंडल के नीचे एग्जैक्ट, ठीक है, ये 896 के नीचे स्टॉप लॉस रखेगा। क्यों? सिस्टम बोल रहा है ये बी वेव है, अगर नीचे मार गया तो आपका जो है ये 750 के आसपास तक नीचे जा सकता है, तो आप फंस जाएंगे, कैपिटल अपना फंस जाएगा। और फंसा हुआ कैपिटल जिस ट्रेडर का होता है वो बिल्कुल निसहाय और बिल्कुल कमज़ोर रहता है, ठीक है। <laughs> उसका मेंटली पोजीशन भी उसको लगता है यार कब निकले कब निकले, इसलिए जो है स्टॉप लॉस बहुत स्ट्रिक्ट रखिए।
गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट तो अच्छा स्टॉक है, कंसोलिडेशन फोर्थ वेव बनाया, फिफ्थ वेव का टारगेट देखिए बहुत अच्छा है। तो यहाँ से आपको जो है 150 रुपये तक, 150 से 160 रुपये तक का जो है प्रॉफिट हो सकता है। स्टॉप लॉस मैं बता दूं आपको, ठीक है। सिस्टम अगर मैं डालूँ तो अगर आप यहाँ एंट्री लेते हैं, मान लीजिए अभी भी आपने एंट्री नहीं लिया है, तो ये आपका टारगेट हो गया और आपका स्टॉप लॉस जो है ये हो गया, ठीक है। ये आपका स्टॉप लॉस हो गया, 230 रुपये का स्टॉप लॉस है, 290 यानी 60 रुपये का स्टॉप लॉस है और टारगेट है 160 का, ठीक है, 160 का, जी हाँ 160 का टारगेट है और आपका जो है स्टॉप लॉस 60 रुपये का है, ठीक है। तो बहुत अच्छा फेवरेबल। और एक ट्रेड इन्फोसिस, उसमें भी वही चीज़ है, फिफ्थ वेव डेवलप करने के लिए ऊपर जा सकता है। इन्फोसिस बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है, ट्राई कीजिएगा इसको बाय करने के लिए, अक्यूमुलेट कीजिए दोस्तों। फिर वापस जो है ऐसे स्टॉक हमें ऐसे लेवल पे खरीदने को नहीं मिलते हैं ऐसे अच्छे कंसोलिडेशन में, ठीक है। इन्फोसिस बाय कीजिए, कहीं पर भी मिलता है ये जोन में बाय कीजिए, यहाँ पर एग्जिट होने की मत सोचिए। अभी जो है धीरे धीरे एक या दो क्वार्टर के अंदर यानी 6 महीने के अंदर कहीं ना कहीं IT sector वापस जो है ऊपर की साइड चलना चालू कर देगा, ठीक है। एबी फैशन, ये भी ऐसा स्टॉक है, उसने ए वेव डेवलप किया है, वीकली टाइम फ्रेम के 200 के ईएमए के आसपास कंसोलिडेशन है। मंथली टाइम फ्रेम में जाना चाहूँगा, ठीक है, उसमें भी अच्छा करेक्शन किया है। तो ये जो है बी, अभी भी इसमें ऐसा हो सकता है बी डेवलप करके सी डेवलप करे, ठीक है। तो देखेंगे फर्दर कैसा मूवमेंट रहता है। ABFRL existing exit करने की कोई ज़रूरत नहीं है और फ्रेश पोजीशन में जो है वेट कीजिए, अभी कंसोलिडेशन करने दीजिए इसको थोड़ा सा। उसके बाद में दोस्तों बिटकॉइन यूएसडी, तो बिटकॉइन यूएसडी में जैसा हमारा बात हुआ था यहाँ पर था, तब हमने बोला था यहीं कहीं पर ये जो है कहीं ना कहीं ऊपर की साइड निकलना चालू करेगा और आने वाले वक्त में अच्छा परफॉर्म करेगा बिटकॉइन। तो वही चीज़ दोस्तों हमें जो है बिटकॉइन में देखने को मिली है। और अगर इसने 0 to B trend line break किया है, बिटकॉइन जो है वापस नए हाई लगा सकता है दोस्तों। और ये जो नए हाई है, सबसे पहला टारगेट 48,000 का है, उससे पहले एक 34,000 का भी है, ठीक है। कंसोलिडेट करके जा रहा है, तो शॉर्ट रहने में समझदारी नहीं है बिटकॉइन में, ठीक है। सारे टाइम फ्रेम के अंदर उसने करेक्शन अपना कर लिया है दोस्तों बिटकॉइन में। तो एक चार्ट और एक सिस्टम तो मेरी बता रही है कि हमें बिटकॉइन में जो है एंट्री हम ले सकते हैं। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से दिखा रहा है कि थोड़ा काम बाकी है मेरा और अभी मुझे जल्दबाजी नहीं है। तो 6 महीने के अंदर अंदर बिटकॉइन जो है अपना करेक्शन ख़त्म करके वापस ऊपर की साइड निकलेगा और बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी आने वाले वक्त में आपको जो है देगा बिटकॉइन। गोल्ड का चार्ट देख लेते हैं दोस्तों। दो गोल्ड में जैसा हमारा बात हुआ था, ठीक है, यहीं कहीं पर थे शायद हम, और मैंने आपको बताया भी था कि अभी जो है गोल्ड का थोड़ा महंगा है और महंगी चीज़ें मैं ज़्यादा ख़रीदना पसंद नहीं करता। मैं गोल्ड को ऐसी जगह पर हमेशा ख़रीदने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर मिले ठीक है, नहीं मिलता है तो हम अभी उसको महंगा तो नहीं खरीदेंगे, इसको चार्ट को डेवलप होने देंगे और यहाँ पर ए बी और सी अगर बनता है तो हम खरीदेंगे इसको, ठीक है। तो हम इसको डेफिनेटली खरीदेंगे अगर सी वेव बन जाने का हमें इंडिकेशन आता है आने वाले वक्त में गोल्ड के अंदर। यूएस ऑयल, तो यूएस ऑयल का हमारा बात हुआ था, यूएस ऑयल जो है ऊपर जा सकता है, बट उसने जो है 0 to B trend line, ठीक है, उसको हम गिनेंगे और सी वेव का टाइम गिनेंगे। ये दो चीज़ें मैं इसमें गिनना चाहूँगा। यहाँ 0 to B trend line एक बार मैंने चार्ट के ऊपर डाल दिया, ठीक है, चलो ये हो गया। यहाँ सी वेव का टाइम मैं गिन लेता हूँ। सी वेव यहाँ बी वेव से लेकर यहाँ तक जो आया है तो टोटल उसने 280 दिन लगाया है, ठीक है। तो 280 दिन से पहले, ठीक है, 280 दिन से पहले क्रूड को अपना ये वाला लेवल जो है काटना पड़ेगा अगर उसे इम्पल्सिव ऊपर बढ़ना है तो, ठीक है। 280 दिन से पहले, तो अगर यहाँ से मैं गिनूँ 280 दिन तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। बट यहाँ पर जितना मेरे चार्ट में आता है तो नवंबर तक, नवंबर से पहले इसको जो है क्रूड को अगर $95 के ऊपर निकल गया तो आप समझिएगा कि ये जो है इम्पल्सिव वेव है और क्रूड और महंगा हो सकता है आने वाले वक्त में। और अगर ये साइडवेज हो जाता है तो हम इसको जो है एक्स मानेंगे, इसको एक्स मानेंगे यहाँ पर और समझेंगे कि ये कहीं ना कहीं जो है ऐसा रिएक्ट यहाँ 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 करेगा। क्रूड का भी बात हमने कर लिया दोस्तों। अभी मैं देख लेता हूँ बाकी कोई चार्ट बचा है हमारे पास, और इसके अलावा भी अगर आपको लगता है कोई स्टॉक्स के जिसके ऊपर मैं बात करूँ तो आप डेफिनेटली कमेंट में लिख सकते हैं। और मैं जो है जैसा कि आप जानते हैं जो लोगों को भी कमेंट आती है मैं अच्छे से पढ़ता हूँ और अच्छे से आपके साथ में जो इंटरेक्ट होता हूँ आपको बताता हूँ। कुछ भी क्वेरी हो उसको मैं जो है ज़रूर सॉल्व करता हूँ। एक चीज़ का कमेंट बहुत ज़्यादा मुझे देखने को मिलता है कि ये वाला इंडिकेटर सर फ्री में नहीं है। तो दोस्तों फ्री में था उस वक्त पे, अगर किसी ने ले लिया तो बहुत अच्छा है। अगर अभी की बात करें तो अभी अपने लिए ये चीज़ जो है पेएबल हो चुकी है और अभी इस चीज़ को लेने के लिए हमें जो पैसा चुकाना पड़ता है दोस्तों। तो ये रहता है, जो कंपनियां हैं जो सिस्टम है उनका भी कुछ रहता है, उनकी भी कुछ मजबूरियां होती है और वो लोग भी जो है अपना कहीं ना कहीं प्रॉफिट करने के लिए बैठे हैं, पैसा कमाने के लिए बैठे हैं दोस्तों।
तो MCX crude last ये देख लेते हैं, इसके बाद में इस वीडियो को मैं ख़त्म करूँगा। थोड़ा सा मैं भी थक रहा हूँ, ठीक है, पिछले 1 घंटे से मैं जो कंटिन्यूस बोल रहा हूँ। तो 0 to B trend line break किया और वापस उसके अंदर आ गया है। तो ये चीज़ क्या हुई <laughs> तो हो सकता है इसको रिट्रेस करके वापस ऊपर निकले तो क्रूड आने वाले कुछ वक्त में, ठीक है, हो सकता है वापस 8400 और 8200 8300 के आसपास जा सकता है। 1 our time frame में देख लेते हैं क्या उसका कुछ इंडिकेशन है। जी हाँ बिल्कुल है, क्यों नहीं है। 1 our time frame में ये बिल्कुल बोल रहा है कि मुझे जो है यहाँ 8600 के आसपास जाना है और उसका टाइम भी मैं आपको बता दूँ वो जो है 2 मई का इंडिकेशन दे रहा है। तो ऐसा तो नहीं होगा, इतना ज़्यादा तो मार्केट तो नहीं होगा, ये इक्विटी तो है नहीं, कमोडिटी है, बट जाएगा ज़रूर, ठीक है, बाय करके रखेंगे तो ज़रूर जाएगा, इसका मैं आपको जो है आश्वासन देता हूँ। और अगर क्रूड की खास मैं बात करूँ, उसके अंदर भी मैं मंगलवार की बात करूँ तो मंगलवार को ये डेफिनेटली ऊपर जाने वाला है, ठीक है। फिफ्थ वेव डेवलपिंग मोड में है इसका, ज़रूर ऊपर जाएगा मंगलवार को क्रूड। तो टोटल अपना जो है मैंने एक बार गिन लूँ मैंने कितना चार्ट आपके साथ जो है डिस्कस किया, तो टोटल मैंने 44 चार्ट आपके साथ में जो है डिस्कस किया है। इसके अलावा भी आपको कुछ लग रहा है, कोई चार्ट मुझसे मिस हो रहा है, डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में लिखिए और मैं आपको जो है उस चार्ट को डेफिनेटली समझाऊंगा इस वीडियो सीरीज़ के अंदर। फिर से मैं बता दूं, आप जो है हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आप जो है हमसे अच्छे से जुड़े रहे। तो दोस्तों यही बस आपसे मैं कहना चाहूँगा, खुश रहिए और अपनी ट्रेडिंग की स्किल को बढ़ाइए, वीडियो को अच्छे से देखिए और आपको अच्छे से सारा नॉलेज मिले, आप अच्छे से सीख पाए, यही दुआ के साथ वीडियो को ख़त्म करता हूँ। ये वीडियो जो है 1 घंटे का ऑलमोस्ट हो चुका है, 20 सेकंड अपना बचा हुआ है, तो मैं <laughs> ट्राई कर देता हूँ इसको 1 घंटे में 20 सेकंड आपको जो है और थोड़ा एक्सटेंड कर देता हूँ, ठीक है। तो thank you for watching video दोस्तों, thank you very much, आपका शुक्रिया अगर आपने इस वीडियो को पूरा का पूरा देखा है तो thank you very much दोस्तों, thank you.